नमस्कार, मैं हूं आपके साथ Rohit और खबर उत्तर प्रदेश के मुखिया योगी आदित्यनाथ और उनकी मां से जुड़ी हुई है, क्योंकि उनकी मां की तबीयत इस वक्त खराब है, जिसके बाद योगी आदित्यनाथ सीधे गोरखपुर से उत्तराखंड पहुंच गए और मां का हालचाल जाना है। इससे पहले उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी भी पहुंचे थे और उन्होंने भी योगी आदित्यनाथ की मां का हालचाल जाना था। और अब यूपी के मुखिया योगी आदित्यनाथ गोरखपुर में अपना सभी काम खत्म करने के बाद मां का हालचाल जानने के लिए ऋषिकेश पहुंचे, जहां पर उनकी मां का इलाज एम्स में चल रहा है। इस दौरान योगी आदित्यनाथ ने अपनी मां का हालचाल जाना। पचासी साल की उनकी मां की इस वक्त उम्र है। दो साल पहले भी मां से मुलाकात योगी आदित्यनाथ ने की थी, तब वो काफी भावुक हो गए थे। आपको तस्वीर दिखाते हैं जो तस्वीर वहां से आई है, जिसमें योगी आदित्यनाथ अपनी मां का हालचाल जान रहे हैं और ये तस्वीर आपको भावुक कर देगी जो स्क्रीन पर आपके चल रही है कि किस तरीके से अपनी मां का हालचाल जानने के लिए योगी आदित्यनाथ ऋषिकेश पहुंचे हैं। आपको बता दें कि करीब 20 मिनट तक वो मां के साथ रहे, उनका हालचाल पूछा, एम्स के डायरेक्टर से मुलाकात की और मां की तबीयत के बारे में जानकारी ली। जानकारी देते चलें कि cm yogi की मां सावित्री देवी की उम्र पचासी साल हो गई है। आंखों में परेशानी के चलते सात जून को उन्हें एम्स में भर्ती कराया गया। उनका जिरियाट्रिक वार्ड में इलाज चल रहा है। शनिवार को उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी भी योगी आदित्यनाथ की मां से मिलकर उनका हालचाल जाना था। मां से मुलाकात के बाद सीधे योगी आदित्यनाथ अपने काम पर निकल गए और रुद्रप्रयाग सड़क हादसे में घायल हुए लोगों से मुलाकात की, डॉक्टरों को बेहतर इलाज का निर्देश भी दिया। इस दौरान उनके साथ उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत और मौजूदा स्वास्थ्य मंत्री धन सिंह रावत मौजूद थे। वहीं मां से इस मुलाकात के पहले योगी आदित्यनाथ ने दो साल पहले दो हज़ार बाईस में मां से मुलाकात की थी। उस वक्त cm yogi से मिलने उत्तराखंड पहुंचे थे योगी आदित्यनाथ अपनी मां से मिलने के लिए। इस दौरान उन्होंने मां के पैर छूकर आशीर्वाद भी लिया था। मां ने भी योगी आदित्यनाथ के सिर पर हाथ रखकर उन्हें आशीर्वाद दिया था और काफी भावुक पल था। अब आप देखिए कि किस तरीके से योगी आदित्यनाथ के भी चेहरे पर मुस्कुराहट दिख रही है, उनकी मां के चेहरे पर भी मुस्कुराहट दिख रही है। और ये तस्वीरें ऋषिकेश एम्स से आई हैं, जहां पर योगी आदित्यनाथ की मां का इलाज चल रहा है। उनकी आंख में दिक्कत होने की वजह से उन्हें सात जून को भर्ती कराया गया और लगातार डॉक्टर, डॉक्टरों की निगरानी में योगी आदित्यनाथ की मां सावित्री देवी का इलाज चल रहा है। और अब 20 मिनट लगभग योगी आदित्यनाथ ने भी मां से मुलाकात की, उनका हालचाल जाना और चेहरे पर दोनों के खुशी नजर आ रही है। पचासी साल की उम्र में भी जिस तरीके से योगी आदित्यनाथ की मां अपने बेटे को देखने के बाद काफी खुश नजर आई, उससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरीके से ये भावुक कर देने वाला पल रहा है। फिलहाल उनकी मां की तबीयत से जुड़ी जो भी अपडेट आएगी वो आप तक हम जरूर पहुंचाते रहेंगे। अभी आपको बस यही बता दें, जो लास्ट अपडेट है कि 7 जून को उनकी मां को अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां पर उनका इलाज चल रहा है। इसके बाद उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी पहुंचते हैं, योगी की मां का हालचाल जानते हैं और फिर आज उत्तर प्रदेश के मुखिया खुद उत्तराखंड पहुंचते हैं और मां का हालचाल जानते हैं। ऋषिकेश एम्स में 20 मिनट तक वो हॉस्पिटल में रहते हैं, मां से मुलाकात करते हैं और फिर एम्स के डायरेक्टर से मुलाकात करके मां की तबीयत के बारे में जानकारी लेते हैं। तो अभी तक की अपडेट यही रही है और फिर योगी आदित्यनाथ मां की तबीयत की जानकारी लेने के बाद अपने काम पर निकल जाते हैं और फिर जनता की सेवा के बीच में आ जाते हैं। आगे जो अपडेट आएगी आप तक जरूर पहुंचाएंगे। बने रहिए NMF news के साथ।